दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे भाग्य रेखा से उम्र की गणना किया जाता है, कौन सी उम्र में आपके भाग्य उदय होगा, कौन-कौन सी उम्र में आपको तरक्की मिलेगा, प्रमोशन मिलेगा, और ऐसी कौन-कौन सी उम्र होगा जिसमें आपके जीवन में परेशानी आएगा, दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो ये सारे विषय को जानेंगे। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आप बड़े आसानी से आप अपने भाग्य रेखा का एज को कैलकुलेट कर सकते हैं और जीवन में होने वाले घटनाओं का अनुमान लगा सकते हैं कि कब क्या होगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें और अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाला नए वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हथेली में तीन मुख्य रेखा हर किसी के हथेली में देखने को मिलता है। एक होता है जीवन रेखा, दूसरी मस्तिष्क रेखा और तीसरी हृदय रेखा। और अब जो रेखा के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो है fate line, भाग्य रेखा, जो कलाई के पास मणिबंध से शुरू होकर मध्यमा उंगली के नीचे शनि पर्वत तक पहुँचती है। इसे भाग्य रेखा कहा जाता है। लेकिन सभी के हथेली में भाग्य रेखा मणिबंध से ही शुरू होगा ये संभव नहीं। किसी का चंद्र पर्वत से तो किसी का राहु के एरिया से, किसी का मंगल के स्थान से, या किसी का शुक्र पर्वत से, या जीवन रेखा से, मस्तिष्क रेखा से, इस प्रकार से भाग्य रेखा बनता है। तो भाग्य रेखा को हर किसी के हथेली में अलग-अलग जगह से निकलते हुए देख सकते हैं, पर एक्चुअल में जो स्थान मिला है भाग्य रेखा का वह मणिबंध से लेकर मध्यमा उंगली के तरफ ही होता है और इसी भाग्य रेखा के आधार पर ही भाग्य के आयु का निर्धारण किया जाता है। तो इसे समझ में आ जाए तो चाहे आपका भाग्य रेखा कहीं से भी निकला हुआ हो, उसका उम्र का अनुमान बड़े आसानी से लगा सकते हैं। तो इस संपूर्ण भाग्य रेखा का आयु मणिबंध से लेकर शनि पर्वत तक सत्तर साल का होता है। और माना जाता है कि जहाँ भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा को काटे वहाँ पर पैंतीस साल का उम्र होता है।
लेकिन मेरा मानना यह है कि आप अपने भाग्य रेखा को सात साल के उम्र से डिवाइडेड करें, मतलब खंडित करें, तो ये भी हो सकता है जहाँ भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा से मिलती है वहाँ पैंतीस, अड़तीस, चालीस या बयालीस साल का उम्र हो सकता है। मस्तिष्क रेखा भाग्य रेखा से मिलने वाला स्थान को पैंतीस साल इसीलिए माना जा, अनुमान लगाया जा सकता है क्योंकि मस्तिष्क रेखा हथेली के बीचों बीच से गुजरता है ऐसी जगह से। लेकिन सभी के हाथों में ये पैंतीस साल का उम्र होगा ये संभव नहीं हो सकता। ये बीच में तो होगा मगर थोड़ा सा, किसी का थोड़ा सा ऊपर या तो किसी का थोड़ा सा नीचे। तो ये मान के चलना चाहिए कि भाग्य रेखा जहाँ से मस्तिष्क रेखा से मिलता है वहाँ पैंतीस छत्तीस से लेकर इकतालीस बयालीस साल का आयु हो सकता है। और इसको सटीकता से जानने के लिए सात के अंक से मेजर करें तो इसका सही उम्र का अनुमान लगा सकते हैं। तो जैसे भाग्य रेखा मणिबंध से लेकर शनि पर्वत के उंगली के पूर्वे तक सत्तर साल का उम्र माना जाता है। तो मणिबंध से भाग्य रेखा का लगभग एक इंच दूरी पर यहाँ पर इसको माना जाता है इक्कीस साल, और लगभग इस जगह पर यह होता है अट्ठाईस साल का उम्र। इससे ही इसी का समान दूरी पर इस जगह पर पैंतीस साल का उम्र। और यहाँ पर जैसे भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा से मिल रही है, यहाँ पर आ रहा है फोर्टी टू ईयर बयालीस साल का उम्र। और इसी प्रकार से मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा के बीच वाले भाग्य रेखा को ये आ जाएगा फोर्टी नाइन का ईयर, उनचास साल का उम्र। और भाग्य रेखा जहाँ पर हृदय रेखा से मिलती है ये वाले एरिया आ जाता है फिफ्टी सिक्स, छप्पन साल का उम्र। और लगभग शनि पर्वत के बीच में इस जगह को ये आ जाएगा तिरसठ साल का उम्र, सिक्सटी थ्री ईयर। और उससे आगे जाए तो सत्तर साल का उम्र माना जाता है। यानी सात साल का उम्र के हिसाब से अगर इसको मेजर करेंगे तो इसका सही उम्र का अनुमान लगाया जा सकता है। तो इसे थोड़ा सा फ्रेश करके दिखाने का कोशिश करता हूँ ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। पहला इक्कीस साल का आयु, दूसरा अट्ठाईस साल, फिर पैंतीस साल, बयालीस साल, उनचास साल, छप्पन का उम्र और तिरसठ, इसके बाद सत्तर। तो इसी प्रकार से चाहे कोई भी भाग्य रेखा हो, चाहे वो चंद्र पर्वत से निकले तो इसका उम्र अट्ठाईस साल का अनुमान लगा सकते हैं। ऐसी जगह से आगे चले तो इसका उम्र पैंतीस छत्तीस साल का उम्र अनुमान लगा सकते हैं। तो यदि किसी के हथेली में कहीं से भी भाग्य रेखा निकले, उसका उम्र एज का आकलन इसी प्रकार से किया जाता है। तो यदि मान के चलते हैं भाग्य रेखा के इस जगह पर दीप बन जाए, तो ये दीप जिस उम्र में बनेगा उस उम्र में व्यक्ति को काफ़ी मुश्किलें आएगी, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। जैसे यहाँ का उम्र अनुमान करें तो इस जगह का उम्र हो रहा है लगभग 28 से लेके 35-36 साल का उम्र। ऐसे समय में व्यक्ति को परेशानियाँ झेलने पड़ेगी। और अगर इसके बाद भाग्य रेखा ठीक ठाक चले तो देखेंगे कि इस उम्र के बाद, यानी इस 35-36 साल के उम्र के बाद इस व्यक्ति का भाग्य में सुधार आने लगेगा। तो इसी प्रकार से ये दीप जिस उम्र में बनेगा उस उम्र का अंदाज़ा आप इसी प्रकार से लगा सकते हैं। और यदि भाग्य रेखा चलते चलते कहीं पर रुक जाए और फिर कुछ दूरी के बाद भाग्य रेखा फिर से चलने लगे इस प्रकार से, तो ये जिस उम्र से लेकर जिस उम्र तक ये गैप बनेगा, जैसे इस जगह का उम्र का अंदाज़ा लगाएंगे तो ये उनचास साल से लेकर छप्पन साल का उम्र होता है। तो इस उम्र में, इस एज में व्यक्ति के जीवन में काफ़ी मेहनत, स्ट्रगल, परेशानियों को झेलना पड़ेगा। कोई काम ठीक से नहीं हो पाएगा, इनकम सोर्स में परेशानी रहेगा। फिर जिस उम्र से भाग्य रेखा में सुधार आने लगेगा तो उस उम्र से व्यक्ति का भाग्य फिर से साथ देने लगेगा। इसी प्रकार से यदि भाग्य रेखा कहीं पर ओवरलैपिंग हो रही हो, यदि मान के चलते हैं यहाँ पर भाग्य रेखा ओवरलैपिंग हो रही हो, तो ये जो उम्र होगा इस उम्र में व्यक्ति अपना कर्म को बदलेगा, ये चेंज को दर्शाता है। ऐसे उम्र में व्यक्ति अपना करियर को लेकर, चाहे व्यक्ति जॉब या बिजनेस कुछ भी कर रही हो, उसमें परिवर्तन आता है। तो ये जो समय है इसका आप उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं, लगभग इकतीस बत्तीस साल का उम्र आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये जो जगह है इसका। और इस उम्र के बाद यदि भाग्य रेखा बेहतर ढंग से आगे बढ़े तो ऐसे व्यक्ति अपना जीवन में पहले से ज़्यादा उन्नति करते हुए देखा जाता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से भाग्य रेखा के जिस उम्र में जो इशू बन रही हो उसका उम्र का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। दोस्तों हमारे तरफ से पूरी कोशिश रही है इसको बेहतर ढंग से समझाने का। फिर भी यदि आपके मन में कोई सवाल रह गया हो तो हमें कमेंट करें, और यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।